स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में हम एक नए जॉब के विज्ञापन के बारे में चर्चा करेंगे जो कि पंजाब नेशनल के मंडल कार्यालय Kurukshetra के द्वारा जारी कर दिया गया है। और जो मंडल कार्यालय Kurukshetra है इसके तहत कुल दो डिस्ट्रिक्ट आते हैं हरियाणा के, यमुनानगर और Kurukshetra. इन दो डिस्ट्रिक्टों के लिए ये चपड़ासी के पद के लिए विज्ञापन जारी किया गया है और चपड़ासी के पद के लिए कुल 18 पोस्टें एडवर्टाइजमेंट की गई हैं। और जो चपड़ासी के पद के लिए जो शैक्षणिक योग्यता एजुकेशन Qualification है वो 12वीं कक्षा या समकक्ष आपकी उत्तीर्ण होनी चाहिए और अंग्रेजी पढ़ने लिखने का आधारभूत ज्ञान आपको होना चाहिए, तभी आप इन पदों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आज की वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को पूरा देखने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें। चलिए आगे एडवर्टाइजमेंट का पॉइंट नंबर खै देखते हैं जिसमें आयु सीमा बताई गई है। आयु सीमा 1 जनवरी 2021 को 18 वर्ष से लेकर अधिकतम 24 वर्ष आपकी आयु सीमा होनी चाहिए। जो कैंडिडेट अनुसूचित जाति से संबंध रखते हैं यानी एससी से संबंध रखते हैं उन्हें 5 वर्ष की ऊपरी आयु सीमा में छूट मिलेगी और जो अन्य पिछड़ा वर्ग हैं उन्हें 3 वर्ष की ऊपरी आयु सीमा में छूट मिलेगी। इस प्रकार जो पॉइंट नंबर इस एडवर्टाइजमेंट के घ पर बताया गया है कि आपका जो डोमिसाइल है इन पदों के लिए अप्लाई करते वक्त आप केवल संबंधित जिले यानी Kurukshetra और Yamunanagar के स्थायी निवासी होने चाहिए, तभी आप इन पदों के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद जो बात करते हैं वेतनमान की, जो आरंभिक मूल वेतन है वो 14,500 रुपये से शुरू होगा और जो अन्य भत्ते बैंक के नियम के अनुसार होंगे वो आपको देय होंगे। और मंडल कार्यालय में जो आवेदन पत्र प्राप्त होने की जो अंतिम तारीख है वो 8 मार्च 2021 को अंतिम तारीख रखी गई है। और जो आपने मंडल कार्यालय में अपना आवेदन पत्र सबमिट करना है वो केवल पंजीकृत डाक यानी कि रजिस्टर्ड पोस्ट और स्पीड पोस्ट के माध्यम से ही आप अप्लाई कर पाएंगे। रिक्तियों का विवरण इस प्रकार से है। यमुनानगर जिले के लिए कुल 7 वैकेंसीज हैं और साथ में जनरल श्रेणी के लिए 3, अनुसूचित वर्ग के लिए 1 यानी एससी के लिए 1, ओबीसी के लिए 2, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 1 और इन 7 रिक्तियों में से 2 पद एक्स सर्विसमैन के लिए भी आरक्षित रखे गए हैं। और Kurukshetra में बात करें कुल 11 पद विज्ञापित किए गए हैं। 11 पदों में जनरल श्रेणी के 11 हैं, एससी के लिए 5 और अनुसूचित जाति के लिए जो सॉरी इन 11 पदों में जो जनरल श्रेणी के लिए 5 हैं, अनुसूचित एससी जाति के लिए 2 हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो सॉरी 3 और आर्थिक रूप से पिछड़े जो रिजर्वेशन है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन की उसके लिए 1 वैकेंसी है। और इन वैकेंसीज़ के तहत कुल 11 वैकेंसीज़ में से एक पद फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए और 2 पद पूर्व सैनिक यानी कि भूतपूर्व सैनिक के लिए आरक्षित किया गया है। और जो पता बताया गया है कि आपने अप्लाई करने के लिए कौन से पते पर आपने भेजना है? मुख्य प्रबंधक मानव संसाधन विकास, पंजाब नेशनल बैंक, मंडल कार्यालय, चट्ठा कॉम्प्लेक्स, पीपली रोड, कुरुक्षेत्र एक तीन छः एक एक आठ के पते पर आपने पंजीकृत या स्पीड पोस्ट के माध्यम से आपने भेजना है। और जो परफॉर्मा रहेगा वो अभी आपकी वीडियो स्क्रीन पर आप दिखाई पड़ रहा होगा। जो आवेदन का प्रारूप रहेगा, एप्लीकेशन का फॉर्मेट रहेगा, वो इस प्रकार से रहेगा। पंजाब नेशनल बैंक में चपड़ासी के पद हेतु आवेदन पत्र और जिले के बाद जो खाली स्थान है इसमें आप अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम बताएंगे। यदि आप यमुनानगर से हैं तो यमुनानगर लिखेंगे, अम्बाला है, सॉरी कुरुक्षेत्र से हैं तो कुरुक्षेत्र लिखेंगे। और एक अपनी लेटेस्ट पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो चिपकाएंगे। एक नंबर कॉलम पे अपना नाम लिखेंगे, दो पे पिता या पति का नाम लिखेंगे, तीन पर अपनी जन्मतिथि बताएंगे और चार में जो कॉलम है, चौथा कॉलम, उसमें एक जनवरी 2021 को आपकी आयु कितने वर्ष, कितने महीने और कितने दिन की है वो आप लिखेंगे। इसके बाद पाँचवें नंबर कॉलम में आप अपनी शैक्षणिक योग्यता का विवरण देंगे। दसवीं कक्षा का बोर्ड पास करने का वर्ष, कितने अंक हैं और कितने अंकों में से आपने अंक प्राप्त किए हैं, प्रतिशत बताएंगे। पॉइंट नंबर छः पर आप बताएंगे अंग्रेजी पढ़ने लिखने का आधारभूत आपको ज्ञान है या नहीं है। सातवें में बताएंगे वर्ग आपका सामान्य जाति से है, अनुसूचित जाति से है, अनुसूचित जनजाति से है, अन्य पिछड़ा वर्ग या आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग से हैं या आप एक्स सर्विसमैन हैं, ये विवरण देंगे। नौवें कॉलम में अभ्यर्थी बताएगा कि किस जिले का स्थायी निवासी है और नौवें कॉलम में अपना टेलीफोन या मोबाइल नंबर बताएगा। दसवें कॉलम में आप अपना पत्र व्यवहार का पूरा पता पिन कोड सहित लिखेंगे। उसके नीचे जो एक घोषणा है, घोषणा के नीचे आप दिनांक लिखते हुए अभ्यर्थी अपने हस्ताक्षर करेगा। इस प्रकार आप एप्लीकेशन फार्म भरकर इसके साथ अपने प्लस टू हरियाणा रेजिडेंस का सर्टिफिकेट, जिसमें आप जिला यमुनानगर और कुरुक्षेत्र के स्थायी निवासी हों, और इसके अलावा आपके टेंथ का, प्लस टू का, ये सभी जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी फ़ोटोकॉपियाँ लगाएंगे और सत्यापित सेल्फ अटेस्टेड भी कर सकते हैं और किसी गजटेड ऑफिसर से भी आप ये दस्तावेज अटेस्ट करवाकर पंजाब नेशनल बैंक मंडल कार्यालय, चट्ठा कॉम्प्लेक्स, पीपली रोड, कुरुक्षेत्र के पते पर आप इसे भेज सकते हैं। इसमें कोई आवेदन फीस नहीं है। और इस प्रकार आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। और जो आज का जो ये नोटिस है, विज्ञापन है, वो आज के ट्रिब्यून चंडीगढ़ से जो पब्लिश होता है उसमें, यानी आज की तारीख में ये पब्लिश हो चुका है। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आपको नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।